देखो, हम बना रहे हैं एक ब्लॉग और इस ब्लॉग के अंदर होने वाले हैं बहुत सारे ब्लॉग पोस्ट, और हम चाहते हैं कि यूज़र अलग-अलग लिंक्स के थ्रू हमारे पेज पर आए। उसी के साथ-साथ हम कुछ एक्स्ट्रा पेजेस बनाना चाहते हैं, जैसे कि एक कॉन्टैक्ट पेज शायद हम बनाना चाहें, शायद एक अबाउट पेज हम बनाना चाहें। अगर आप लोग चाहें तो एक कस्टम सर्विसेज पेज भी ऐड कर सकते हैं। अगर आप लोग इस ब्लॉग के थ्रू सर्विसेज डिलीवर करना चाहते हैं, मान लीजिए कि आप अपने ब्लॉग के थ्रू, अ, कंटेंट राइटिंग की सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं, लेट से आप अपने ब्लॉग के थ्रू कोई सामान बेचना चाहते हैं, बुक बेचना चाहते हैं, ई बुक बेचना चाहते हैं, तो शायद आप एक सर्विसेज का कोना वहाँ पर रखेंगे या शॉप का एक टैब रखेंगे जिसके थ्रू आप लोग सेल करेंगे। तो ये अलग-अलग पेजेस हो जाते हैं ब्लॉग के अंदर। अब इन पेजेस को किस तरह से Next.js में बनाना है ये मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ इस वीडियो के अंदर, और क्यों आप लोग जो आपके ब्लॉग पोस्ट हैं उनको हार्ड कोड नहीं करेंगे। आप लोग चाहें तो हार्ड कोड कर सकते हैं। मैं आप लोगों को बता दूं क्यों हार्ड कोड नहीं करना है। मान लीजिए आपने एक ब्लॉग लिखा, आपने शायद उसको हार्ड कोड करके लिख दिया, आपने जावास्क्रिप्ट कोड लिखकर उसको JSX लिखकर आपने पेजेस फोल्डर के अंदर डाल दिया, दूसरा भी आपने कर दिया, तीसरा भी कर दिया। क्या आप बार-बार कोड चेंज करके अपने ब्लॉग पोस्ट को अपलोड करोगे? ऑब्वियसली not. इसका एक अच्छा तरीका होगा जो कि हम आने वाले टाइम में देखेंगे, बट अभी हम लोग कॉन्फ़िगर करेंगे अपने ब्लॉग के पूरे स्ट्रक्चर को कि किस तरह से किस लिंक पर जाकर हमें कौन सा पेज दिखने वाला है। ये काम रिएक्ट में आप लोग रिएक्ट राउटर डॉम की सहायता से करते थे। अगर आप लोग को याद हो तो हमने रिएक्ट का जो कोर्स था, अगर आपने बाय एनी चांस वो कोर्स देखा है या कोई भी दूसरा रिएक्ट का कोर्स या रिसोर्स से रिएक्ट सीखी है या फिर आपने रिएक्ट के बारे में सुना है, तो आप लोगों को ज़रूर मालूम होगा कि रिएक्ट राउटर डॉम नाम का पैकेज अलग से इंस्टॉल करना पड़ता है। और मैं आप लोगों को बता रहा हूँ पर्सनली, आप मेरे इन वर्ड्स पर बिलीव करो कि यार बहुत पेन होता है जब आप लोग रिएक्ट राउटर डॉम इस्तेमाल करते हो, उसको कॉन्फ़िगर करते हो अलग-अलग यूआरएल्स पर अलग-अलग components को रेंडर करने के लिए। ये चीज़ Next.js में इतनी आसान है कि आप लोगों के पास एक पेजेस फोल्डर है और उस पेजेस फोल्डर के अंदर आप लोग अब अपने जावास्क्रिप्ट components जो कि रिएक्ट components हैं वो बना सकते हो, और आपकी जो फाइल का नाम है उसके हिसाब से आपके एंड पॉइंट्स बन जाएंगे ऑटोमेटिकली, कुछ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ये फीचर मुझे Next.js में बहुत कमाल का लगता है। इस वीडियो के अंदर पूरा स्ट्रक्चर दिखाऊंगा आप लोगों को कैसे बनेगा वेबसाइट का। इस hunting coder blog को मैं बहुत ऑसम बनाने वाला हूँ। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन के अंदर और देखते हैं ये काम कैसे किया जाएगा। यार ये ब्लॉग मुझे बहुत आनंद दे रहा है, आप लोग को भी दे रहा होगा, लेकिन अभी कुछ चीज़ें मुझे जो आनंद नहीं दे रही हैं वो है इस ब्लॉग का स्ट्रक्चर, और इसीलिए मैं इस ब्लॉग के स्ट्रक्चर को चेंज करने वाला हूँ और इमीडिएटली चेंज करूँगा इस ब्लॉग के स्ट्रक्चर को, ताकि हमारे ब्लॉग में ब्लॉग पेज अलग से बने, होम पेज और उसी के साथ साथ अबाउट पेज, जो जो पेजेस हम लोगों ने बना रखे हैं वहाँ वहाँ हम लोग नेविगेट कर पाएँ। तो मैं यहाँ पर अभी क्या करूँगा कि यान जो भी चल रहा है हमारा यान डेव, ये मैं चला दूंगा। अब में से कई लोग हो गए यार चल तो रहा था दोबारा से क्यों चला दिया, I just wanted to tell कि ऐसे चलता है, ठीक है। तो यहाँ पर लोकल होस्ट 3000 पर ये ब्लॉग अभी दिख रहा है हमारा, लेकिन कुछ दिक्कतें हैं यहाँ पर। और वो दिक्कतें क्या है मालूम है? वो दिक्कतें ये है कि एक तो ये लिंक नहीं है, ठीक है, ये लिंक नहीं है, और उसी के साथ साथ यहाँ पर स्टाइल्स में हमने पिछले वीडियो में बात करी थी, चेंजेस किए जा सकते हैं इसके, बट अभी हमारा मुद्दा ये नहीं है कि ये कैसा दिखता है, कितना अच्छा दिखता है, कितना बुरा दिखता है, बल्कि मुद्दा है आ, कुछ पेजेस बनाना जो कि हम लोग बनाने वाले हैं अभी, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आप लोगों ने अभी तक ये Next.js की प्लेलिस्ट एक्सेस नहीं करी है तो इसको ज़रूर करें एक्सेस, ठीक है। अब यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे कि आएंगे वापस से हमारे source code पे, और source code पे आने के बाद हम लोग स्ट्रक्चर बनाएंगे। तो मैंने आप लोगों को एक बात तो बहुत पहले बता दी थी, और वो ये थी कि अगर आप लोगों को इसमें पेजेस ऐड करने हैं तो आप सिंपली पेजेस फोल्डर के अंदर जाकर फाइल बना सकते हो, ठीक है। तो मैं दिखाता हूँ आप लोगों को पेजेस फोल्डर के अंदर, जैसे मान लो मैंने अबाउट डॉट जे एस बना दिया और R A F C E नहीं कर रहा है काम। उसका रीज़न ये है कि मैंने React Redux E S six E S seven पता नहीं ऐसे कुछ एक्सटेंशन का नाम है, ये रही, मैंने इसको इनेबल नहीं किया, ठीक है। मैं इसको यहाँ पर नहीं, मैं इसको वर्क स्पेस में इनेबल करूँगा। हाँ अब ठीक है, मैंने इसको इनेबल कर लिया है। अब मैं लिखूँगा R A F C E, तो आप देखो यहाँ पर एक रिएक्ट कंपोनेंट हम कुछ इस तरह से बना सकते हैं, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर कुछ इस तरह से रिएक्ट कंपोनेंट बना दिया। मैं इसका नाम रखूँगा अबाउट, और इसका नाम मैं इस डिव के अंदर मैं डाल दूँगा this is my about component, ठीक है। सेव किया और slash about, this is my about component, ठीक है, बढ़िया। इसी तरह मैं क्या करूँगा, जो मैंने ये बनाया है कॉन्टैक्ट और ब्लॉग, ये पेजेस भी बना दूंगा, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पर बनाऊँगा contact dot J S, R A F C E लिखूँगा, और यहाँ पर उप्स, मैंने यहाँ पर इस कॉन्टैक्ट के सी को कैपिटल करना है, जो कि मैं कर ही लूँगा, ठीक है। और मैं यहाँ पर लिखूँगा this is contact page, और इसी तरह मैं बना लूँगा एक ब्लॉग, ठीक है। मैं बना दूंगा यहाँ पर ब्लॉग डॉट जे एस, ठीक है। और मैं यहाँ पर लिख दूंगा R A F C E और ब्लॉग, और मैं यहाँ पर लिखूँगा this is blog, ठीक है। और यहाँ पर आप लोग देखो स्लैश ब्लॉग लिखूँगा, अरे ये क्या हो गया, स्लैश ब्लॉग लिखना है सिर्फ, स्लैश ब्लॉग पोस्ट नहीं लिखना है। स्लैश ब्लॉग लिखा तो यहाँ पर क्या आ रहा है, export default export is not a React component. ये कैसा मजाक है, default export is not a React component. इसमें और इसमें क्या डिफरेंट है, डिफरेंस है, export default, okay export default. क्या मैंने यहाँ पर फॉर्मेट चेंज कर दिया? मैंने लगता है आर ए एफ सी ई ठीक से नहीं लिखा था, मुझे खुद को वीडियो देखना पड़ेगा पीछे जाके कि ऐसा क्यों हुआ, ठीक है। तो अभी हम लोग क्या करेंगे, मेरे कीबोर्ड में पता नहीं ये क्या हो गया है, की जो है अंदर चली गई है, बाहर नहीं आ रही, निकल गई, कोई बात नहीं, आ गई। This is contact page हमने लिखा है, अब इसको हम ब्लॉक कर देंगे, ठीक है।
और इसे कॉपी करके यहाँ पेस्ट करेंगे, यहाँ पेस्ट करेंगे, सेव करेंगे और यहाँ पर ब्लॉग होम पेज लिख देंगे। और अभी यहाँ पर आप लोग देखना कि मैं रिलोड करूँगा तो this is blog home page लिख कर आ गया, ठीक है। बैक करूँगा एक और बार और यहाँ पर हमने होम बना लिया, अबाउट बना लिया, ब्लॉग बना लिया, कंटेंट बना लिया। अब हमें ब्लॉग पोस्ट बनाना है और ब्लॉग पोस्ट बनाने के लिए मैं बनाने वाला हूँ एक फोल्डर, ठीक है। ब्लॉग पोस्ट नाम से एक फोल्डर बनाया मैंने और मैं यहाँ पर लिखूंगा स्लग डॉट जे एस। अब आप लोग कहोगे यार ये क्या कर दिया मैंने, ठीक है, ये क्या कर दिया slug dot J S, what does that even mean. मैंने आप लोगों को बताया था किस तरह से आप लोग डायनामिक राउट्स बना सकते हैं, अगर आप लोग को याद हो तो, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, आर एफ सी ई लिखूँगा यहाँ पर, ठीक है। और यहाँ पर करूँगा क्या, मैं यहाँ पर लिखूँगा स्लग, ठीक है। और मैं यहाँ पर क्या करूँगा, लिखूँगा इम्पोर्ट, uh, यूज़ राउटर, रेफ नहीं यार, router, router use router from next, use router from next slash router, पता नहीं यार, याद नहीं रहती हैं चीज़ें यार। नेक्स्ट जेएस डायनामिक राउट्स, ठीक है। और वैसे मैंने सही लिखा है use router from next slash router, और उसके बाद तो स्टेप्स एकदम सिंपल है, ठीक है। क्यों सिंपल है? क्योंकि मुझे सिंपली ये लिखना है router is equal to use router, ठीक है। और ये लिखने के बाद मैं क्या करूँगा, कंसोल डॉट लॉग लिखूँगा और लिखूँगा, अ, राउटर डॉट क्वेरी, और मैं जैसे ही सेव करूँगा और मैं आप लोग को दिखाता हूँ अभी यहाँ पर, मैं यहाँ पर लिखूँगा slash blog post slash how to use keyboard, ठीक है। अभी यहाँ पर कह रहा है कि नेक्स्ट राउटर ये is not a function, not a function, use router, const router is equal to use router ही तो लिखा है यार, तो ये ऐसे क्यों यूज़र राउटर लिख दिया यार मैंने, बताओ यार। सेव किया और अभी मैं रिलोड करूँगा तो आप लोग देखो यहाँ पर इंटरनल सर्वर एरर आया और slug dot J S use router is not defined. यार यूज़ राउटर किया तो अच्छा, यहाँ पर यूज़र राउटर लिख दिया मैंने। अब देखते हैं, रिलोड करूँगा और यहाँ पर अब क्या दिक्कत आ रही है, is not a function, use router is not a function, why, ऐसा क्यों मुझे बताया जा रहा है, मैंने ठीक तो किया है। ओके, मैंने क्या यहाँ पर उप्स, सारे इम्पोर्ट्स गलत फलत लगा रखे हैं यार, कैसे कैसे वो मानेगा। तो देखो जो हमारी राउटर डॉट क्वेरी है उसके अंदर अब देखो क्या आ रहा है। हमारी राउटर डॉट क्वेरी जो है उसके अंदर स्लग आ रहा है how to use keyboard. तो मैं यहाँ पर इसको क्या कर सकता हूँ, स्लग को निकाल सकता हूँ इसके अंदर से, राउटर डॉट क्वेरी के अंदर से। तो मैं यहाँ पर लिखूंगा const slug is equal to router dot query, और मैं सिंटेक्स का यूज़ करूँगा जावास्क्रिप्ट के, जिसे डीस्ट्रक्चरिंग भी कहते हैं। तो उसमें होता क्या है कि राउटर डॉट क्वेरी अगर एक ऑब्जेक्ट है जिसके अंदर एक स्लग की है, तो क्या होगा यहाँ पर ये जो स्लग है इस वेरिएबल के अंदर ये चीज़ आ जाएगी। क्या आ जाएगी, जो स्लग के अंदर था, ठीक है, how to use keyboard. तो यहाँ पर मैं क्या कर सकता हूँ अभी कुछ इस तरह से, जैसे मैं रिएक्ट में प्रिंट करता हूँ, मैं इस तरह से स्लग प्रिंट कर सकता हूँ। तो अब देखो यहाँ पर how to use keyboard आ गया। अब अगर मैं यहाँ पर how to use Harry लिखूँ, how to use Harry तो सभी जानते हैं, how to use Harry यहाँ पर प्रिंट होके आ गया, ठीक है। तो कुछ भी आप लिखोगे, अगर आप यहाँ पर मतलब आप कुछ भी लिख दो, मतलब कुछ भी लिख दो, मतलब कुछ भी, मैं ये बताना चाहता था, कुछ भी लिख दो, ठीक है, वो यहाँ पर प्रिंट हो जाएगा। तो ऐसा होता क्यों है, ऐसा हो इसलिए रहा है क्योंकि स्लग निकल के आ रहा है राउटर डॉट क्वेरी में से और स्लग को हम यहाँ पर प्रिंट कर रहे हैं। बट प्रैक्टिकल सिनेरियोज में हम लोग ऐसा नहीं करेंगे। हम लोग प्रैक्टिकल सिनेरियोज में क्या करेंगे कि हम लोग सबसे पहले जो स्टेप है वो तो ये है कि स्लग को निकाल लो, फिर हम शायद डेटाबेस को क्वेरी करेंगे या अपनी एपीआई का इस्तेमाल करेंगे, वहाँ से कंटेंट को लेकर आएंगे और वहाँ से कंटेंट को लाने के बाद इस तरह से प्रिंट कराएंगे, ठीक है। But you got the point कि कैसे ये चीज़ें काम कर रही हैं, कैसे आ, ये हम डीस्ट्रक्चरिंग करते हैं, किस तरह से यूज़ राउटर को इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। I hope कि आप लोगों को समझ में आ गया। हमने सारे के सारे यूज़फुल पेजेस बना लिए, यानी कि हमारे ब्लॉग का स्ट्रक्चर रेडी है। और कोई मुझे पेज बनाना होगा फ्यूचर में तो मैं यहाँ पर पेजेस में ऐड कर दूंगा। पेजेस के अंदर कुछ इस तरह से फाइल्स और फोल्डर स्ट्रक्चर बनाकर अपनी वेबसाइट को बना पाना H T M L, C S S, JavaScript की याद दिलाता है। जब हम plain H T M L, C S S, JavaScript का यूज़ करते हैं तो कुछ ऐसा ही होता है, ठीक है। अब मैं यहाँ पर आप लोग को एक बात और बता दूं कि मैंने एक रिपोजिटरी बना रखी है जिसके अंदर मैं सारा का सारा कोड पुश कर रहा हूँ ट्यूटोरियल वाइज। तो this is going to be tutorial eight, tutorial eight right, देखता हूँ, सेवन, हाँ एट, ठीक है। तो ट्यूटोरियल एट अभी हमारा ख़त्म हो चुका है, पुश कर दूंगा मैं। और अगर आप लोग को नहीं पता ये कैसे यूज़ करते हैं, टूल मैं कौन सा यूज़ कर रहा हूँ, मुझे पता है कुछ कमेंट्स आने वाले हैं जो कि कहेंगे कि ये वाला कैसे यूज़ करना है गिटहब डेस्कटॉप। तो मैंने गिटहब डेस्कटॉप पर एक शॉर्ट्स बना रखा है, मैंने एक शॉर्ट्स बना रखा है, वो देख लेना आप लोग। GitHub desktop saves a lot of time and hassles. ये वाला शॉर्ट्स देख लेना, 58 सेकंड्स, और आप लोगों को गिटहब डेस्कटॉप यूज़ करना आ जाएगा, ठीक है। I hope मज़ा आया सबको, और ये hunting coder में मज़ा आ रहा है, मुझे पता है। मुझे कमेंट करके कुछ लोग बता रहे थे, कहते हैं नीचे पावर्ड बाय वर्सल हटा लो, हटा लेंगे यार, हटा लेंगे, हटा लेंगे। और यहाँ पर एक चीज़ और थी कि फैव आइकन हटा लो, फैव आइकन अच्छा सा hunting coder का कुछ अपलोड कर दो, वो भी कर लेंगे यार, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। बट अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video. Playlist को एक्सेस कर लेना and I will see you next time.